देखो भाई लोग, Marvel का content बनाते वक्ट DC की टीशेट पहनना, it's called as Unity in Diversity, okay? कमेंट में जादा बाते नहीं करने का ठीक है? Loki season 2 का trailer आचुका है भाई साब, I mean अभी तक मुझे जो लग रहा था कि Marvel को हो क्या गया है, ऐसा कुछ क्यों नहीं ला रहा है, जिससे Marvel की hype हमेशा से उपर रहती थी, and एकदम से drop हो गया Loki के season 2 का trailer, and सच बोलू तो Loki एक ऐसा show है, जिसको मैं personally अपने favorite Marvel show के list में top 3 में हमेशा से रखूँगा, जब से इसका first season खतम हुआ है, मैं wait कर रहा था कि season 2 कब आएगा, and ये 6 October अब मुझे बहुत दूर लगने लगी है, क्योंकि trailer भी काफी अच्छा निकाला है, और एक साथ Hindi, English, Tamil, Telugu सभी languages में live कर दिया है, Hindi trailer Disney Plus Hotstar के channel पर available है, या Marvel India के page पर भी आपको मिल जाएगा, बाकी बात अगर इस trailer किक करे, तो जहां से पिछला season खतम होता है, अपने everything, everywhere, all at once में फाडू acting करते हुए देखा होगा, तो लोकी और Mobius OB के पास गया है, लोकी की एक problem ठीक करने time slipping की, याने एक time से दूसरे time में automatic slip हो जाना, याने फिसल जाना, तो अभी लोकी जो है इस season में तरह तरह की timeline में automatic चले जाएगा, जिससे और भी मुसीबते खड़ी होगी, और TVA के अंदर time slipping होता ही नहीं है, तो उसका इलाज भी मुश्किल है, I mean जब तक लोकी का ये problem solve नहीं हो जाता, वो time slipping करता ही रहेगा, कभी future में जाएगा, तो कभी past में, कभी खुद के ही timeline में चला जाएगा, और खुद से भी मिल लेगा, एक चीज़ भी notice की, मैंने जो Earth 616 के और इशारा कर रही है, that is एक show का poster देखा, जहां लिखा है Zaniac, और second scene था एक actor का, जिसके right side में अगर देखोगे, तो एक लड़की poster पकड़े, Marry Me Brad Wolf लिखा है, तो Marvel के database से ये पता चला है, कि ये जो actor है, वो actually Zaniac monster ही होने वाला है, जो इस series का एक छोटा सा villain part प्ले करेगा, I mean actual villain भाई साब, Kang ही है, उसका कोई तोड़ नहीं, बट इस Zaniac के original avatar, उस actor को दो Loki के shadows एक साथ पकड़े हुए है, ये भी हमें दिखाया गया है, जिसको last में हम TVA के door में कैद भी पाते है, मतलब उसको पकड़ लिया गया है, तो Zaniac को पकड़ने का वो एक mission रहेगा, जो Loki और Mobius मिलकर पूरा करेंगे, बट obviously main villain again, वो ही अपना Kang है, डोंट वरी, एंड मुझे कही पे लग रहा था कि जब से Kang के actor पर legally case चल रहे है, वो actor कही यहाँ पे change ना हो जाए, बट नहीं हुआ, अच्छा है, लास्ट में fight scene के बाद जब Loki ऐसे चलते हुए जाता है, पीछे Loki का नाम आ रहा है, और एक Hindi में dialogue है, क्योंकि मैंने हिंदी में देखा, बहुत हो गई शराफत, अब होगी शरारत, I mean, Loki is god of mischief, you know, तो Loki की असली शरारते हमें इस season में देखने को मिलेगी, for sure, and I am really excited to see this season, यार, ये 6 October, काश मैं भी time slipping कर पाता, तो सीधा 6 October की date पर चला जाता, Anyways, लोकी के season 1 का recap यहाँ available है, वीडियो पर क्लिक करो और देख लो, बाकि मिलते हैं अगले वीडियो में, बाई